साल 1951 से 2004 तक एक ही नाम से बनी चार फ़िल्में, चारों फ़िल्मों का बॉक्स ऑफ़िस पर रहा अलग अलग प्रदर्शन। कोई हिट रही तो कोई सेमी हिट तो कोई बिलो एवरेज रही तो कोई फ्लॉप। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि ऐसे ही वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। जिस फ़िल्म की हम बात कर रहे हैं, उस फ़िल्म का नाम है हलचल। जी हाँ, हलचल नाम से उन्नीस सौ इक्यावन से 2004 तक चार फ़िल्में बन चुकी हैं। तो आइए जानते हैं हलचल नाम की सभी फ़िल्मों के बारे में। हलचल उन्नीस सौ इक्यावन हलचल नाम की पहली फ़िल्म साल उन्नीस सौ इक्यावन में रिलीज़ हुई थी। ये फ़िल्म 2 फरवरी उन्नीस सौ इक्यावन को रिलीज़ हुई थी, जिसका निर्देशन S.K. ojha ने किया था। फ़िल्म में Dilip kumar और nargis dutt मुख्य भूमिकाओं में नज़र आए थे। यह फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर सेमी हिट साबित हुई थी। हलचल उन्नीस सौ इकहत्तर हलचल नाम की दूसरी फ़िल्म साल उन्नीस सौ इकहत्तर में रिलीज़ हुई थी। यह एक थ्रिलर कॉमेडी फ़िल्म थी। इस फ़िल्म का निर्देशन ओपी रल्हन ने किया था, जिसमें खुद ओपी रल्हन ने मुख्य भूमिका निभाई थी। साथ ही Prem Chopra, Helen और Madan Puri भी इसमें मुख्य भूमिका में थे। Zeenat Aman और Kabir Bedi दोनों ने इस फ़िल्म से Bollywood में डेब्यू किया था। यह एक फ़िल्म तमिल फ़िल्म अनुभवम उदुमई उन्नीस सौ सड़सठ की रीमेक थी। यह फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर बिलो एवरेज साबित हुई थी। हलचल उन्नीस सौ पचानवे हलचल नाम की तीसरी फ़िल्म उन्नीस सौ पचानवे में आई थी। यह फ़िल्म 4 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को रिलीज़ हुई थी। यह एक एक्शन थ्रिलर फ़िल्म थी। इस फ़िल्म को Anees Bazmee ने डायरेक्ट किया था। इस फ़िल्म में vinod khanna, Ajay devgun, Kajol, Ronit Roy, Amrish Puri, Kader Khan मुख्य भूमिकाओं में थे। यह फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप साबित हुई थी। हलचल 2004 हलचल नाम की चौथी फ़िल्म साल 2004 में आई थी। यह फ़िल्म 26 नवंबर 2004 को रिलीज़ हुई थी। यह एक कॉमेडी एक्शन फ़िल्म थी जिसका निर्देशन Priyadarshan ने किया था। इस फ़िल्म में Akshay khanna, Kareena Kapoor, Arshad Warsi, Sunil Shetty, Amrish Puri, Paresh Rawal, Jackie Shroff, Arbaaz Khan, Shakti Kapoor, Farha Naaz, Laxmi समेत कई कलाकार मुख्य भूमिका में थे। यह उन्नीस सौ इक्यावन की मलयालम फ़िल्म गॉडफादर की रीमेक थी। यह फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर हिट साबित हुई थी। तो यह थी हलचल नाम की चार फ़िल्में। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।